अस्सलाम वालेकुम Students, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है बिस्मा असगर। मैं आपको यहाँ पे पढ़ा रही हूँ एनवायरमेंटल chemistry, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं एटमॉस्फेयर का टॉपिक। अभी तक हमने Acid Rain की बात की और अब इस लेक्चर में हम ये देखने लगे कि Acid Rain के क्या-क्या इफेक्ट्स होते हैं और किस तरह ये आपके एनवायरनमेंट को डिस्ट्रॉय करता है। बहुत डेट्रीमेंटल इफेक्ट्स होते हैं, लेकिन हम उसकी बात करते हैं और उसके लिए चलते हैं लेक्चर की तरफ। Students, हमने बात ये कर ली है कि हमारे पास Acid Rain किस तरह से बनती है। मैंने आपको उस-, उसकी पीएच भी बताई है, सारी की सारी बातें जो ज़रूरी थी Acid Rain के बारे में वो मैंने बता दी हैं। लेकिन अब ज़रूरी ये भी है कि हमें ये पता चले कि आखिर Acid Rain का नुकसान क्या होता है। Acid Rain ऐसा कौन सा लॉस कर रही है जिसकी वजह से इसकी इतनी हाइप है और हम इसको एनवायरमेंटल chemistry में जब पढ़ रहे हैं तो इतनी फ़िक्र से पढ़ रहे हैं कि Acid Rain का कॉन्सेप्ट आ रहा है, Acid Rain का पूरा का पूरा हमारे इर्द गिर्द इर्द गिर्द एक फिनोमिना है जिसको ख़त्म करना ज़रूरी है। तो आप देख लेंगे मेरे साथ अभी कि इसके क्या इफेक्ट्स हैं। मैंने नोट्स की फॉर्म में आपके लिए पॉइंटर्स बना दिए हैं ताकि आप लोग अच्छी तरह इन चीज़ों को समझ सकें। ठीक है, आप पॉइंटर्स लिख लें, आपको इस तरह याद हो जाएगा। टेक्स्ट फॉर्म में हमेशा मैंने आपको पहले भी बताया कि पैराग्राफ फॉर्म में हो, टेक्स्ट फॉर्म में हो, तो चीज़ों को समझना मुश्किल होता है। इस तरह पॉइंटर्स बना लेंगे तो आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। लेकिन ये पॉइंटर्स मैं आपको वन बाय वन समझाती हूँ, गौर से सुनिएगा, क्योंकि Acid Rain के जो इफेक्ट्स हैं पेपर में इनके बारे में पूछा भी जाता है और इसके इफेक्ट्स बहुत डेट्रीमेंटल भी होते हैं। सबसे पहला फैक्टर Students, लीचिंग ऑफ सॉइल। वैसे ये सिर्फ लीचिंग ऑफ सॉइल नहीं है, यहाँ पे बेसिकली किसकी लीचिंग हो रही है, आपके पास लीचिंग ऑफ सॉइल मेटल्स हो रही है। ठीक है, यहाँ मेटल्स मौजूद होते हैं जिसकी लीचिंग होती है। अब बात करते हैं कि लीचिंग क्या होती है। सबसे पहले क्योंकि समझना जरूरी है कि आखिर हो क्या रहा है। ठीक है, लीचिंग का मतलब अगर मैं आपको बहुत आसान वर्ड्स में समझाऊं ना ताकि आपको समझ आ जाए, तो उसका मतलब ये है कि रिमूवल हो रहा है, हट रही है कोई चीज़। ठीक है, उसको रिमूव किया जा रहा है। किसको रिमूव किया जा रहा है? लीचिंग है मतलब रिमूवल है। किसका रिमूवल है? मेटल्स का रिमूवल है। ठीक है, अब आपकी Acid Rain जो है, बारिश है उस जो कि एसिडिक है, वो पड़ी है किसी रॉकी एरिया पे या, अ, ज़मीन पे या कहीं भी। ठीक है, वहाँ से वो चली गई। अब ज़मीन के इर्द गिर्द और जितने आपके पास उन रॉक्स में मिनरल्स मौजूद थे उधर मेटल्स भी मौजूद हैं। आपको ये बात पता होगी शायद कि हमारे पास जितने ये जो, अ, माउंटेन्स होते हैं और ये रॉक्स होते हैं, इनके अंदर कुछ मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं, मेटल्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, मेटल अगर आपसे पूछा जाए कि कहाँ कहाँ प्रेजेंट है तो आपने याद रखना है कि हमने वो जो लिथोस्फेयर पढ़ा है ना, उसमें रॉकी एरियाज के अंदर भी आपके पास मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं, इसके अलावा आपके पास सॉइल में भी होते हैं। तो बहुत सारी जगह हैं जहाँ मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं और उनमें बहुत सारे मेटल्स प्रेजेंट होते हैं, जो आपके पीरियोडिक टेबल में गिवन है, आपको पता ही उनके नाम अगर आपने पहले ट्वेंटी एलिमेंट्स याद किए हैं।
अब होता क्या है कि उन्हीं रॉकी एरियाज पे जब आपके पास Acid Rain पड़ती है तो वहाँ जितने मेटल्स हैं उनका रिमूवल हो जाता है। कौन कौन से मेटल्स होते हैं? हैवी मेटल्स उनको कहते हैं, एल्यूमिनियम, मरकरी, लेड, इस तरह के बेशुमार मेटल्स होते हैं। मतलब यूं समझे कि ये तो कुछ एग्जाम्पल्स हैं ना जो हमने याद करनी है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से भी, लेकिन कॉन्सेप्ट ले लें कि आपके पास उधर कोई भी मेटल मौजूद होगा ना, उसकी लीचिंग हो जाएगी। Acid Rain का ये इफेक्ट है, ठीक है। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि चलें ठीक है, लीचिंग तो हो रही है मेटल्स की, लेकिन उसका नुकसान क्या हो रहा है? उसका नुकसान Students आप सबने याद रखना है कि जब मेटल रिमूव हो गया ना, सॉइल, ये रॉक से रिमूव हो गया, माउंटेनियस एरिया से रिमूव हो गया, उसके बाद इस मेटल ने पानी के साथ बह जाना है और इसने चले जाना है रिवर्स और लेक्स में, ठीक है। रिवर्स और लेक्स में चला जाएगा और रिवर्स और लेक्स में जाने की वजह से Students आपके पास इसका नुकसान सिर्फ और सिर्फ एक्वेटिक लाइफ को नहीं होगा कि वो जा-, जानदार जो पानी के नीचे रह रहे हैं सिर्फ उनको नहीं इसका अफेक्ट होगा, बल्कि आपके खुद पे भी, आप पे, मेरे पे, हम सब पे भी इसका अफेक्ट होगा। इस बात को गौर से सुनिएगा, समझने की कोशिश करें कि आप पे और मेरे पे इसका अफेक्ट किस तरह से। इसलिए इसको हमने दो पार्ट्स में डिफाइ-, डिवाइड, अ, डिवाइड कर दिया है कि हमारे पास जो मेटल्स होते हैं सॉइल में, इनकी लीचिंग जब होती है तो इसका अफेक्ट ह्यूमंस पे भी होता है, एक्वेटिक लाइफ पे भी होता है। अब ह्यूमन पे किस तरह का अफेक्ट होता है, देखें वो जो पानी है स-, समंदर में है, लेक में है, कहीं पे भी है, वहाँ से हमने, अ, लेके पीना भी तो है ना। अब जाहिर सी बात है वहाँ से डायरेक्टली लेके तो हम नहीं पियेंगे, लेकिन उस बेशक प्योरीफिकेशन से गुजरेगा जो भी है, लेकिन उस पानी के अंदर अब ये मेटल्स चले गए हैं। और मेटल्स कभी भी आपने याद रखना है कि अच्छे नहीं होते for health, specially heavy metals, ठीक है। हैवी मेटल्स अच्छे नहीं होते फॉर हेल्थ, इनके अंदर बड़ा मसला होता है। ये क्यों मसला होता है कि ये सफोकेशन कॉज कर सकते हैं, सांस लेने के मसले कॉज कर देते हैं, ठीक है। ये बातें समझ में आ रही हैं कि आपके पास वो पानी उधर तक नहीं रिस्ट्रिक्टेड कि आपके लेक्स में चला गया, रिवर में चला गया तो बात खत्म हो गई, ऐसे नहीं होता। वो पानी अब आपने पीना भी है, क्योंकि पानी कहाँ से आएगा, कहीं से तो आप उठा के लाएंगे ना कि उसको प्योरीफाई करके प्रोसेस से गुजार के उसको पीने के काबिल बनाएंगे। लेकिन अगर उसके अंदर मेटल्स मौजूद हैं अभी भी और पूरी तरह हो सकता है ना प्योरीफाई हुआ हो, हो सकता है उसके ऊपर मेटल्स को रिमूव करने के लिए जो, अ, प्योरीफिकेशन का प्रोसेस करना हो वो परफॉर्म ही ना किया गया हो, तो फिर क्या होता है, ऐसा पानी बहुत बुरा होता है हेल्थ के लिए, क्योंकि ह्यूमन बीइंग्स में ये सांस के मसले कॉज करता है। सफोकेशन, सफोकेशन का क्या मतलब होता है, सांस ना आना, कंजेस्टेड फील करना कि ठीक है कोई जैसे, अ, भार होता है, वजन होता है, ठीक है, आपको सांस लेने में मुश्किल होती है। ये इफेक्ट हो गया ह्यूमन बीइंग्स पे, मतलब हम सब पे, ठीक है। एक्वेटिक लाइफ पे इसका इफेक्ट डिस्कस करते हैं जरा। देखें Students, आपके पास ये मेटल्स जब निकलेंगे, रॉक से निकले, अपने मिनरल्स जिधर जिधर प्रेजेंट थे वहां से निकले, सॉइल से निकले और चले गए लेक्स और रिवर्स के अंदर। अब वहां पे कौन सी चीजें प्रेजेंट है एक्वेटिक लाइफ में? आप सबको पता है फिश प्रेजेंट है, ठीक है। मछलियों ने भी सांस तो लेना है, सिर्फ फिश नहीं, आपके पास कोई भी एक्वेटिक लाइफ हो जाए, मतलब मैं यहाँ पे एनिमल्स की बात कर रही हूँ, एक्वेटिक लाइफ में कोई भी एनिमल हो जाए उन्होंने सांस तो लेना है ना। तो सांस लेने के मसले होते हैं। फिश के एग्जाम्पल में थोड़ी देर तक आती हूँ, लेकिन कोई भी एनिमल होगा जो पानी के अंदर जो मौजूद होते हैं उनको सांस लेने में प्रॉब्लम होगी। क्यों? क्योंकि उनकी बॉडी के अंदर वो मेटल्स चले जाएंगे, ठीक है। और ये मेटल सांस लेने के मसले करते हैं। ये आप देख लें कि ब्रीदिंग और रेस्पिरेशन का जो प्रोसेस है वो जिंदा रहने के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये चीज़ हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड कर रही है, हमारी बॉडी को वो मिल रही है, एक एनर्जी मिल रही है जिससे हमने काम करने हैं, ठीक है। इसी तरह एक्वेटिक एनिमल्स ने भी काम करने हैं, जो भी करना है उन्होंने सांस लेना है, जिंदा रहना है, उसके लिए सांस लेना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब यहाँ पे स्पेशल एग्जाम्पल मेंशन्ड है, इसलिए पेपर में भी पूछी जाती है। जो मछलियाँ प्रेजेंट होती हैं ना Students, आपको पता है कि जब, अ, जो मछलियाँ होती हैं, फिश होती हैं जो, वो अपने गिल से रेस्पायर करती हैं। गिल्स होते हैं उनके जिसके अंदर से वो, अ, उनका, अ, ऑक्सीजन अंदर जाती है बॉडी के अंदर और कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल हो जाती है, ठीक है। ये बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट समझा रही हूँ, अगर आपको नहीं भी पता इस बारे में तो एटलीस्ट आपको आइडिया होना चाहिए। फिश रिस्पायर करती है गिल्स के थ्रू, ठीक है। अब इन गिल्स के अंदर जाके एल्यूमिनियम मेटल ट्रैप हो जाता है, ठीक है। एल्यूमिनियम मेटल है, ट्रैप हो जाता है, उसके अंदर फंस जाता है। उसकी वजह से पता है क्या होता है Students, उसकी वजह से ये होता है कि इस एल्यूमिनियम के ट्रैप होने की वजह से अब ये जो मछलियां हैं ये सांस नहीं ले पाती और इस वजह से बहुत सी मछलियां बल्कि एक्वेटिक एनिमल्स की डेथ हो जाती है। तो आपके पास Acid Rain का अफेक्ट ये नहीं है, मैंने आपको पहले भी बताया कि ऐसा नहीं है कि Acid Rain कहीं पे पड़ी है और बस उसी रिस्ट्रिक्टेड एरिया पे उसका अफेक्ट हुआ और बात ख़त्म। Acid Rain का अफेक्ट देख लें कहाँ कहाँ है। आपके पास हैवी मेटल्स की लीचिंग से आप पे भी इफेक्ट हुआ, एक्वेटिक लाइफ पे भी इफेक्ट हुआ, ठीक है। ये तो अभी हमने इफेक्ट पढ़ लिया कि इसका मेटल्स के साथ जब हो रहा होता है ना तो ह्यूमंस पे और एक्वेटिक लाइफ पे क्या इफेक्ट होता है। इसके अलावा Students मार्बल और लाइमस्टोन पे बड़ा इफेक्ट होता है। आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि मार्बल और लाइमस्टोन कहाँ प्रेजेंट होते हैं, तो ये जो आपकी बिल्डिंग्स बनती है ना ये मार्बल और लाइमस्टोन की बनी होती हैं, ठीक है। अब इस पे पता है इफेक्ट कैसे होता है Students, इस पे इफेक्ट ऐसे होता है कि आपके मार्बल और लाइमस्टोन, मतलब ये जो बिल्डिंग्स है ना बेसिकली आपने याद रखना है इनके अंदर कैल्शियम कार्बोनेट प्रेजेंट है, ठीक है। मैंने इस तरह से इसे लिखा है क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट को हम पहले पढ़ भी चुके हैं, इसकी फॉर्मेशन डीकम्पोजिशन चैप्टर नंबर वन में पढ़ी थी, इसे आपको इस तरह से देख के याद आ जाना चाहिए। अब ये जो कैल्शियम कार्बोनेट प्रेजेंट होता है, जब इसके ऊपर जाहिर सी बात है Acid Rain पड़ेगी तो वो एसिड रिएक्ट करेगा इस कैल्शियम कार्बोनेट के साथ। गौर से सुनने वाली बात है, समझ ना आई तो फिर आपका कॉन्सेप्ट खराब हो जाएगा और आपको पेपर में ये पॉइंटर्स याद नहीं रहेंगे। कैल्शियम कार्बोनेट एसिड के साथ रिएक्ट कर जाएगा, किस एसिड के साथ? वो जो Acid Rain की वजह से पड़ रहा है उस बिल्डिंग के ऊपर, कोई भी बिल्डिंग हो सकती है, ठीक है। अब क्या करेगा, रिएक्ट कर जाएगा और रिएक्शन के बाद जाहिर सी बात है अब अगर रिएक्शन हो गया है तो रिएक्शन के बाद मार्बल मार्बल तो नहीं रहेगा ना, ये बात समझ में आ रही है कि रिएक्शंस होते हैं तो क्या होता है, रिएक्टेंट्स रिएक्ट करेंगे, नए प्रोडक्ट्स बन जाएंगे। इसी तरह ये मार्बल और लाइमस्टोन जब एसिड के साथ रिएक्ट कर लेंगे तो ये मार्बल और लाइमस्टोन नहीं रहेंगे, ठीक है। एक बड़ा कॉमन कंपाउंड है, प्रोडक्ट है जिप्सम, जिसमें ये कन्वर्ट हो जाते हैं। आप नाम ना भी याद रखें तो कोई बात नहीं, इतना पता होना ज़रूरी है कि अब ये अपनी ओरिजिनल फॉर्म में नहीं रहेंगे। इनके अंदर क्या होगा कि इनकी फॉर्म चेंज हो जाएगी। मैं बहुत आसान वर्ड्स में आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए कि इनकी ओरिजिनल फॉर्म चेंज हो जाएगी। चेंज होने की वजह से कहते हैं इरोजन हो गई है। इरोजन का क्या मतलब होता है कि उनके अंदर बिल्कुल ख़राबी पैदा हो गई, वो जो ओरिजिनल थे वो जब रहे ही नहीं तो अब वो किसी ऐसी चीज़ में कन्वर्ट हो गए हैं जो कि डेंजरस है। और वो डेंजरस किस तरह से है? वो डेंजरस इस तरह से Students, बिल्डिंग्स के अंदर क्रैक्स हो जाएंगे। क्रैक्स का मतलब आपको पता है ना, दरारें आ जाएंगी। इसके अलावा Students आपके पास क्या होगा बिल्डिंग्स के अंदर? बिल्डिंग्स के अंदर ये होगा कि ये जो नया प्रोडक्ट बनेगा ना, अब ये उतरना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो बिल्डिंग का वो जो कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर है जिसने बिल्डिंग को खड़ा किया हुआ है, जब वही स्ट्रक्चर खराब हो जाएगा तो आप खुद सोच लें कि बिल्डिंग का क्या हाल होगा, ठीक है। बिल्डिंग की क्या आसान अल्फाज में मजबूती खराब हो जाएगी, वो बिल्डिंग अपने ऊपर जिस तरह उसको बनाया गया है वो उस तरह खड़ी नहीं हो पाएगी। इसीलिए Students कहा जाता है कि Acid Rain का जो इफेक्ट है ना, इसको मार्बल कैंसर भी कहते हैं। मैंने इसका पहले भी जिक्र किया हुआ है, लेकिन यहाँ पे दोबारा इससे कर रही हूँ ताकि आपको पता हो। और मार्बल कैंसर किस एग्जाम्पल पे यूज़ किया जाता है? ताजमहल पे यूज़ किया जाता है, ठीक है। ताजमहल जो इंडिया में है, आप सबको उसके बारे में पता होगा। ताजमहल पे क्या होता है, जब से ये Acid Rain पड़ रही है ना, ताजमहल का स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा वीक होता जा रहा है, ठीक है। बड़ा प्रोमिनेंट इफेक्ट है। वो पहले और तरह का होता था, अब वो और तरह का, कलर में ख़राबी आ जाती है, वो स्ट्रक्चर वीक हो रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि आपके पास इतना ज़्यादा नुकसान है बिल्डिंग्स के ऊपर कि उसको मार्बल कैंसर का नाम दे दिए, इतना डेंजरस है ये Acid Rain, ठीक है। ये बातें समझ में आ रही हैं आपको? समझ में आ गया कि किस तरह ये दो तरह के इफेक्ट्स हुए हैं Acid Rain के, कहाँ हुए हैं, मैंने आपको ये भी बता दिया। और ये इफेक्ट्स छोटे मोटे भी नहीं है, ये भी आपको समझ लग गई। आगे बात करते हैं थर्ड इफेक्ट की, जो कि आपके पास सॉइल की एसिडिटी बढ़ जाएगी। सॉइल में जाहिर सी बात है Students, बारिश पड़ रही है, बारिश अब रिस्ट्रिक्टेड जगह पे तो पड़ेगी नहीं। ये बात हम सबको समझ में आ गई है कि बारिश को आप ये तो नहीं कह सकते कि ठीक है आपके अंदर एसिड है, आप कहीं उधर जाके पड़ें, इधर आप रहने दें, ऐसा तो हो नहीं सकता, ठीक है। तो होता क्या है Students के जहाँ वो आपके पास हर जगह रॉक्स पे, आपके पास बिल्डिंग्स पे, हर जगह बारिश पड़ रही है, उसका नुकसान हो रहा है, तो सॉइल पे भी होगा। सॉइल की बात हम करते हैं तो किस चीज़ की बात करते हैं? सॉइल की हम बात करते हैं Students तो हम क्रॉप्स की करते हैं बात, ठीक है। क्रॉप्स जो सॉइल से निकलनी है, जो उगनी है, साथ साथ हम किसकी बात करते हैं? हम प्लांट्स की बात कर रहे होते हैं, ठीक है। सॉइल से रिलेटेड समझ आ रहा है किन किन चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं हम। अब क्या होता है कि सॉइल के अंदर मेटल्स इंक्रीज होने शुरू हो जाते हैं, टॉक्सिक मेटल्स, ठीक है। टॉक्सिक मेटल्स बढ़ने शुरू हो जाएंगे क्योंकि ये लीचिंग हुई है ना, जो निकले हैं मेटल्स, ये निकल के सारे सॉइल के अंदर भी एक्यूमुलेट होंगे। कुछ तो चले भी जाएंगे पानी के अंदर, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो सॉइल के अंदर ही उनकी एक्यूमुलेशन होनी शुरू हो जाएगी, मतलब वो इकट्ठे होने शुरू हो जाएंगे। ये बात समझ में आ रही है?
अब वो इकट्ठे जो होने शुरू हो जाएंगे ना, तो उसकी वजह से Students क्या होता है कि आपके पास दो तरह के इफेक्ट्स आते हैं। एक इफेक्ट है न्यू क्रॉप्स और प्लांट्स पे जिन्होंने अभी उगना है या जो अभी जिनका स्टार्ट है, वो अभी ग्रोथ उनकी स्टार्ट हुई है, और दूसरे हैं ओल्ड ट्रीज जो ऑलरेडी जिनकी ग्रोथ हो चुकी है। होगा क्या इन दोनों पे किस किस्म का इफेक्ट होगा, इस बात को गौर से सुने। जो नए क्रॉप्स और प्लांट्स हैं ना Students, उन पे पता है क्या होगा, उनके साथ इफेक्ट ये होगा कि अगर तो ग्रोथ अभी तक नहीं हुई तो मे बी सॉइल में एसिड इतना इंक्रीज हो जाए कि वो ग्रोथ को होने भी ना दे। ये बात समझ में आ रही है कि जहां इतनी एक फार्मर की मेहनत लग रही है कि वो उधर से क्रॉप्स को ग्रो करवाए, क्योंकि उसने देखे फर्टिलाइजर्स खरीदे, क्या कुछ नहीं खरीदा। स्टोरी बिल्ड करें अपने माइंड में कि किस तरह से ये नुकसान हो रहा है, क्योंकि ये नुकसान ये नहीं है कि सॉइल तक फिर रिस्ट्रिक्टेड हो जाएगा, ये नुकसान फिर देखें ये पूरा लूप है, साइकिल चलती है, ठीक है। तो अब फार्मर ने, जिसने बेचारे ने इतनी मेहनत की है ताकि उसकी सॉइल में से क्रॉप्स निकलें, अब क्या होगा, उसकी सॉइल में जब एसिड जमा हो जाएगा ना, तो उसका नुकसान ये होगा Students कि आपके वो जो, अ, सॉइल है उसमें से या तो नए प्लांट्स और नए क्रॉप्स उगेंगे ही नहीं, निकलेंगे नहीं, वो ग्रोथ रुक जाएगी, ठीक है। इतनी मेहनत के बावजूद एसिड की क्योंकि एक्यूमुलेशन हो गई है, और एसिड जहाँ पे हुआ, आप सबने एसिड बेसिस और सॉल्ट्स पढ़े हैं, आपको पता है एसिड्स नुकसानदेह होते हैं, बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होते हैं, और इतने डेंजरस किस्म के एसिड्स मैंने आपको बताए हैं कि कौन-कौन से आपके Acid Rain में प्रेजेंट होते हैं। तो आप खुद सोच लें कि एसिड इतने डेंजरस, इतने स्ट्रॉन्ग एसिड जब सॉइल में चले जाएंगे तो क्या होगा। अब मान लें, ये तो मैंने बात आपको ये की ना कि आपके पास new growth of crops and plants नहीं होगी। अब मान लें आपके कोई प्लांट है या कोई क्रॉप है जो ग्रो कर रही है ऑलरेडी, उसके साथ क्या होगा? उसके साथ Students ये होगा कि वो अच्छी भली ग्रोथ होते होते स्टंटेड ग्रोथ हो जाएगी। स्टंटेड ग्रोथ का पता है क्या मतलब होता है? स्टंटेड ग्रोथ का मतलब होता है Students कि वो सही तरह ग्रो नहीं करेगा, अगर उसने जितने, जितना बढ़ना है ना उतना वो बढ़ नहीं सकेगा। कहीं के प्लांट्स की जो वो क्रॉप्स के वो जो लीव्स होते हैं वो डिस्ट्रॉय होने शुरू हो जाएंगे, उस प्लांट को, उस क्रॉप को फूड नहीं मिलेगा, तो उसकी वजह से जाहिर सी बात है हेल्दी प्लांट हेल्दी क्रॉप तो नहीं ग्रो करे, ग्रो करेगी ना, वो तो ख़राब हो जाएगी सारी की सारी। ये बातें समझ में आ रही हैं आप सबको? ये बहुत ज़रूरी है समझना कि Acid Rain का फिनोमिना इतना आसान नहीं है। अगर आपके एक्टिविटीज़ की वजह से पॉल्यूशन कॉज हो रही है तो उसका नुकसान बहुत हैवी है, उसका नुकसान बहुत जगहों पे जा रहा है, ये नहीं है कि वो एक दो जगहों पे रिस्ट्रिक्टेड है, ठीक है। ये बातें गौर से सुनने वाली हैं। अब न्यू क्रॉप्स नहीं उगेंगे या स्टंटेड ग्रोथ हो जाएगी। ओल्ड ट्रीज की बात करें तो एक दरख्त है वो उग चुका है, उसकी ग्रोथ हो चुकी है, लेकिन उसको जिंदा रहने के लिए फूड की ज़रूरत तो है ना, इसीलिए तो प्लांट्स फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस करते हैं। लेकिन एसिड की मौजूदगी में अब फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस रुक जाएगा, जिसकी वजह से हम कहते हैं कि जो लीव्स हैं वो ड्राई हो जाएंगे और फिर वो डेड होने शुरू हो जाएंगे।
अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस किस तरह रुकेगा। यहाँ पे मैं आपको रीज़न बताने लगी हूँ, बहुत गौर से सुननी है क्योंकि ये रीज़न इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट किस तरह से, कॉन्सेप्ट को समझने के लिहाज से। अब Students होता क्या है, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस आप सबने पढ़ा है, ठीक है, आप सबको पता है कि फोटोसिंथेसिस के लिए कंडीशंस कौन सी ज़रूरी थी। सनलाइट ज़रूरी थी, क्लोरोफिल ज़रूरी था, ठीक है। प्लांट्स के अंदर मौजूद है क्लोरोफिल, क्लोरोफिल की प्रेजेंस में आपके पास क्या होता है कि, अ, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है और प्लांट अपना फूड बना लेता है, ठीक है। अब क्लोरोफिल का Students याद रखना है कि क्लोरोफिल का जो स्ट्रक्चर है ना, मैं पूरा आपको बना के तो नहीं दिखाऊंगी क्योंकि वो सिलेबस का पार्ट नहीं है, लेकिन आपने याद रखना है क्लोरोफिल के स्ट्रक्चर में एक बड़ी ज़रूरी चीज़ है, बड़ा इंपॉर्टेंट एक मेटल है जो क्लोरोफिल के स्ट्रक्चर के मिडल में प्रेजेंट होता है, जिसको हम कहते हैं मैग्नीशियम, ठीक है। मैग्नीशियम, मैग्नीशियम क्या चीज़ है? मैग्नीशियम मेटल है। अगर आप सबने पहले 20 एलिमेंट्स पीरियोडिक टेबल के याद किए तो आपको पता होगा कि मैग्नीशियम एक मेटल है, ठीक है। मैग्नीशियम मेटल है और अगर वही Acid Rain सॉइल में से या रॉक्स पर से मेटल्स को रिमूव कर रही है तो क्या वो ट्रीज के अंदर से इस मेटल को रिमूव नहीं करेगी? ये बात समझ में आ रही है? वो मेटल रिमूव हो जाएगा, ठीक है, वो मेटल रिमूव हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा Students, जब उस मेटल की रिमूवल शुरू होगा ना तो क्लोरोफिल तो यूं समझे, अगर मैं आपको, आपको समझाने के लिए इजी वर्ड्स में बताऊं ना, तो क्लोरोफिल की जितनी फंक्शनिंग है वो मैग्नीशियम की वजह से है। अगर मैग्नीशियम ही रिमूव हो गया तो क्लोरोफिल फंक्शन कैसे करेगा? गौर से सुनने वाली बातें, ये समझने वाली बातें हैं। क्लोरोफिल को चाहिए मैग्नीशियम क्योंकि उसके स्ट्रक्चर का मेन पार्ट है। मैग्नीशियम को Acid Rain ने निकाल दिया क्लोरोफिल के अंदर से, लीचिंग कर दी उसकी भी। अब लीचिंग हो गई है, मैग्नीशियम क्योंकि मेटल था रिमूव हो गया है, क्लोरोफिल के पास कोई चीज़ ही नहीं बची जिसकी वजह से वो अपनी फंक्शनिंग करे, तो क्लोरोफिल फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस कंटिन्यू नहीं करवा सकेगा। और फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में तो चाहिए ही होता है कि आपके पास क्लोरोफिल प्रेजेंट हो। मैंने आपको बताया था कि जो रिएक्शंस होते हैं ना वो अपनी कंडीशंस के बगैर नहीं होते। आप, आप ये ना स-, अ, समझें या आपके माइंड में क्वेश्चन आ सकता है कि क्या फोटोसिंथेसिस का जो प्रोसेस है वो प्लांट्स के किसी और पार्ट में नहीं हो सकता? तो Students नहीं हो सकता। क्लोरोफिल की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, क्लोरोफिल के बगैर प्लांट अपना फूड नहीं बना सकता, ठीक है, प्लांट अपना फूड नहीं बना सकता, इस वजह से अब उसकी लीचिंग हो गई है, अब क्लोरोफिल, अ, काम नहीं करेगा, फोटोसिंथेसिस नहीं होगी, फूड नहीं बनेगा, प्लांट्स का वो जो ग्रीन कलर था जो ख़त्म होना शुरू हो जाएगा। इसीलिए हम कहते हैं कि लीव्स ड्राई और डेड हो गए। ये बातें समझ में आ रही हैं? Effects बहुत इंपॉर्टेंट है, साथ साथ नोट्स बनाइए, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, क्योंकि अगर आप इस टेक्स्ट का रट्टा मारने बैठेंगे आपको याद नहीं होंगी, लेकिन अगर जो मैं कॉन्सेप्ट समझा रही हूँ इसको समझ लेंगे तो ये चीज़ें फिर भूलेंगी नहीं कभी। अब तीन Effects हमने पढ़ लिए हैं, चौथा इफेक्ट हम देखते हैं वो है effects on growth of plants, ठीक है।
प्लांट्स की ग्रोथ हो रही है, ठीक है, प्लांट्स ग्रो कर रहे हैं, मान ले प्लांट्स ग्रो कर रहे हैं, वो एसिड की मौजूदगी में ग्रो कर गए हैं, ठीक है। एसिड की हो सकता है आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा एसिड की मौजूदगी में किस तरह ग्रो कर गए, इस तरह ग्रो कर गए कि मे बी अभी सॉइल उतनी एसिडिक नहीं हुई, ठीक है, गौर से सुनने वाली बात, सॉइल उतनी एसिडिक नहीं हुई, प्लांट की ग्रोथ हो रही है, लेकिन बेशक सॉइल कम एसिडिक हो, कोई तो इफेक्ट होगा ना, समझ आ रहा है, कोई इफेक्ट तो होगा। अब वो इफेक्ट क्या होगा Students, प्लांट्स बेशक ग्रो कर रहे हैं लेकिन ग्रोथ बहुत लिमिटेड हो जाएगी। और ग्रोथ पता है कैसे लिमिटेड होगी? ग्रोथ ऐसे लिमिटेड होगी कि प्लांट्स जो कोई भी सर्दी का मौसम, कोई बीमारी या कोई भी अटैक अपने ऊपर जो बर्दाश्त कर लेता है ना बड़े आराम से, वो नहीं कर सकेगा। प्लांट्स देखें आपके पास ब्लैंकेट्स में तो नहीं पड़े हुए, अपने आप को प्रोटेक्ट तो नहीं कर रहे जैसे आप और मैं कर रहे हैं, हम अपने आप को प्रोटेक्शन दे देते हैं पूरी की पूरी। प्लांट्स तो फिजा में खुले पड़े हुए हैं, तो उनके अंदर अल्लाह ताला ने इतनी एनर्जी तो रखी है ना कि अगर सर्दी ज़्यादा हो जाए या उनके अंदर कोई और बीमारी कोई आ जाए तो वो उसको फाइट कर सकें, ठीक है। लेकिन ये जो एसिड बढ़ जाएगा आपके सॉइल के अंदर, ये क्या करेगा Students कि ये उस प्लांट की ग्रोथ को इतना अफेक्ट करेगा कि प्लांट ग्रो कर भी गया तो वो इस तरह बर्दाश्त नहीं कर सकेगा एक्सट्रीम टेम्परेचर्स को, जिसमें आपका सर्दी का मौसम आ जाता है, या किसी बीमारी को। बीमारियां अभी मैं नहीं बताऊंगी प्लांट्स की कौन सी होती हैं, ईजी वर्ड्स में चीज़ें याद करें क्योंकि मैट्रिक है, बेसिक्स बनाने, यहाँ पे ट्रिकी चीज़ों में जाएंगे तो कन्फ्यूजन हो जाएगी। अब प्लांट्स बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे तो जाहिर सी बात है Students ये भी तो डेथ कॉजिंग चीज़ बन जाएगी ना कि प्लांट बर्दाश्त ही नहीं जब कर पा रहा तो वो सर्वाइव कैसे करेगा, सर्वाइवल मुश्किल हो जाएगा। और उस सर्वाइवल के मुश्किल होने की वजह से वहाँ पे प्लांट की डेथ होने के चांसेस होते हैं कि वो प्लांट ग्रो कर भी गया है वो फिर भी ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो आपको मैंने ये सारे के सारे इफेक्ट्स बहुत डिटेल में समझाए हैं, सारे कॉन्सेप्ट्स के साथ समझाए हैं। आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि ठीक है इतने इफेक्ट्स हो गए तो मिस इसका सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन वही है जो बातें पहले भी बहुत दफ़ा रिपीट की गई हैं, ये आपको इसीलिए याद भी हैं कि एसिड को बेस के साथ न्यूट्रलाइज करते हैं। अब आपको समझ में आ रहा है कि बेस की मौजूदगी एसिड की मौजूदगी के साथ साथ कितनी ज़रूरी है, ठीक है। तो आपने एसिड्स, बेसिस और सॉल्ट्स के चैप्टर में जब बेसिस के यूजेस पढ़ रहे थे आप, तो वहाँ पे आपने पढ़ा था कि आपके पास कौन सी बेसिस होती हैं जो सॉइल की एसिडिटी को ख़त्म करने में यूज़ होती हैं। क्यों? क्योंकि वो न्यूट्रलाइज कर देंगी, ख़त्म कर देंगी उसके इफेक्ट को। वो बेसिस का जिक्र अगर आप Acid Rain के कॉन्सेप्ट में भी करेंगे तो आपका पूरा का पूरा जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा और कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अगर चीज़ें बुक में आगे पीछे भी दी हो ना तो उनको कनेक्ट करना सीखें ताकि आपको चीज़ें याद रहें। तो अब जब आप बेसिस के यूजेस पढ़ें तो वहाँ पे जो बेसिस लिखी हुई हैं, जो मेंशन्ड हैं आपकी बुक के अंदर, उन्हीं का नाम याद कर लें। और जब Acid Rain का कॉन्सेप्ट पढ़ें तो अपने नोट्स में या अपनी बुक पे उन बेसिस का नाम Acid Rain के साथ भी लिख दें कि ये वाली बेसिस ज़रूरी होती हैं एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए। ये बातें समझ में आ रही हैं ना? आपको वो बेसिस के यूजेस भूलेंगे इस तरह, ना आपको Acid Rain का कॉन्सेप्ट भूलेगा, ठीक है। इन चीज़ों को दोबारा देखें, ज़रूरी है। कॉन्सेप्ट को दोबारा देखें, कॉन्सेप्ट जिसको याद हो जाए ना Students, वो फिर बड़े आराम से पेपर में कोई भी चीज़ लिख सकता है, किसी भी चीज़ को सॉल्व कर सकता है।
Students, मैंने आपको जो इफेक्ट्स पढ़ाए ना Acid Rain के, मैंने आपको हर इफेक्ट में उसका अलहदा कॉन्सेप्ट देने की कोशिश की है ताकि आपको ये सारी की सारी बातें लेक्चर सुनते हुए ही याद हो जाएं, भूले ना। लेकिन फिर भी एक से दो दफ़ा इनको रिवाइज़ करना ज़रूरी है ताकि पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से भी तैयारी हो जाए, क्योंकि पेपर में ये क्वेश्चन आता है। तो आप इसकी रिवीजन करें। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।